सो गाइस अब यहाँ पे हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ तक हमने ऐप तो रन कर लिया है, राइट, लेकिन यहाँ पे हमारे ऐप में कोई ज़्यादा कोई इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पे है नहीं, राइट, क्योंकि बहुत कॉमन सी चीज़ है, इसमें हमारा कुछ फंक्शनैलिटी परफॉर्म नहीं हो रही, फिलहाल बहुत सिंपल सा ऐप है, राइट। अब इसमें एक क्या करते हैं गाइस, एक फंक्शनैलिटी ऐड कर लेते हैं यहाँ पे कि जैसे ही मैं इमेज पे यहाँ पे क्लिक करूँ, मेरी यहाँ पे इमेजेस चेंज हो जाएँ, चाहे वो आप बॉडी फ्रेगमेंट में कोई सी भी हो, हेड फ्रेगमेंट हो, बॉडी फ्रेगमेंट हो या फिर लेग फ्रेगमेंट हो। एंड गाइज यहाँ पे हमें तो फिर सिंपल सा लॉजिक हमें यहाँ पे क्या लगाना है, एक लिसनर इंप्लीमेंट करना है, राइट। अब गाइज यहाँ पे लिसनर इंप्लीमेंट करने के लिए आपके पास सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए लॉजिक कि यहाँ पे अगर हम Click Listener इंप्लीमेंट करेंगे तो कहाँ इंप्लीमेंट करोगे आप, क्योंकि आई थिंक 90% लोग यहाँ पे मुझसे क्या कहने वाले हैं कि सर यहाँ पे जो होस्ट एक्टिविटी है, राइट, क्योंकि आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, क्योंकि हमारी फ्रेगमेंट्स किस में है, होस्ट एक्टिविटी में है, तो जो होस्ट एक्टिविटी है, जो हमारी Android ME एक्टिविटी है, उसमें हम लिसनर लगा देते हैं जो हमारे यहाँ पे फ्रेगमेंट्स क्रिएटेड हैं, और सिंपल उसके हिसाब से हम क्या करवा लेंगे, इसे Click Listener इंप्लीमेंट करवा लेंगे। बट गाइज यहाँ पे ये लॉजिक थोड़ा सा गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो होस्ट एक्टिविटी है यहाँ पे हम सिंपल व्यू दिखा रहे हैं, राइट। यहाँ पे आप क्या नहीं कर सकते, इम्प्लीमेंट करना सही नहीं रहेगा आपके लिए, क्योंकि फिर वही वाली बात हो जाएगी सर कि वो डायनामिक नहीं रहेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा ऑलरेडी बॉडी पार्ट फ्रेगमेंट में लिखा हुआ है, राइट, उसमें Click Listener अपना इम्प्लीमेंट कर देंगे ताकि हम क्या कर सकें, इसे यूज़ कर सकें as a image dynamic change होने वाला फॉर्मूला अपना लॉजिक, राइट। तो यहाँ पे क्या कर देते हैं, इम्प्लीमेंट कर देते हैं एक लिसनर। तो यहाँ पे कहाँ इम्प्लीमेंट करेंगे वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस हमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है जो हमारा ये है, जहाँ पे हमारी लिस्ट आ जाती है, राइट। जब हमने इमेज ऑलरेडी चेंज कर दिया है, मतलब सेट कर दिया है यहाँ पे इमेज, अब मुझे क्या करना है, इस पर क्लिक देखना है कि इस पर क्लिक तो नहीं हो रहा। तो यहाँ पे जो मेरा इमेज व्यू है, राइट, मैं इस पर लिसनर सेट कर सकता हूँ, ओके। तो यहाँ पे सेट ऑन Click Listener आ सकता है हमारा, ओके। तो यहाँ पे आ गया क्या हमारा Click Listener आ गया। अब यहाँ पे जो Click Listener है इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इसकी फंक्शनैलिटी भी ओवरराइड करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, इसको कॉल कर लेंगे इसके व्यू को। तो व्यू ऑन Click Listener आ गया हमारा, राइट, ऑन क्लिक पे, क्योंकि मुझे किस पे चाहिए, ऑन क्लिक पे चाहिए कि ऑन क्लिक पे क्या हो, राइट। तो यहाँ पे हमारा क्या आ गया, व्यू आ गया। अब ऑन क्लिक पे मुझे क्या चाहिए, इसमें गाइस मुझे लॉजिक क्या लगाना है कि पहले जैसे ही मेरा क्लिक हो, राइट, हमारी इमेज चेंज हो जाए, मुझे ये लॉजिक लगाना है। अब यहाँ पे अगर मैं ये लॉजिक लगाऊं तो मुझे चाहिए कि जैसी मेरी यहाँ पे मेरा लॉजिक यहाँ पे सिंपल क्या लग जाएगा कि जो मेरी लिस्ट इंडेक्स है, राइट, वो चेंज हो जाए, क्योंकि इमेज चेंज होनी है। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ गाइस, प्लस प्लस कर सकता हूँ और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हमारी फंक्शनैलिटी क्या हो जाएगी, पूरी हो जाएगी। ऑन क्लिक होते ही यहाँ पे हमारी क्या हो जानी चाहिए, इमेज चेंज हो जानी चाहिए। एक बार यहाँ पे रन करके देख लेते हैं गाइस कि ये हमारा फंक्शनैलिटी यहाँ पे सही से परफॉर्म हो रही है या नहीं, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा ऑलरेडी ऐप आ चुका है। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे क्या है, हमारी इमेज चेंज होनी चाहिए। बट क्या हो रहा है गाइस, हमारी यहाँ पे इमेज चेंज नहीं हो रही है। अब यहाँ पे ये क्यों नहीं हो रही है, वो इसलिए क्योंकि जो हमारा इंडेक्स है गाइस, राइट, वो उससे अभी क्या नहीं करा है हमने, सेट तो करा नहीं है। अब यहाँ पे गाइस हमारी जो सेट नहीं करा हमने वो भी सेट कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझसे क्या रह गया, छूट गई ये चीज़, क्योंकि अब जो नई इमेज चेंज होगी वो सेट भी होगी। तो यहाँ पे जो इमेज व्यू है तो यहाँ पे क्या कर देंगे, सेट इमेज कर देंगे, राइट। तो कौन सी चाहिए मुझे, जो मेरी नया इंडेक्स आ रहा है, राइट, मुझे वो सेट करना है। तो यहाँ पे अगर इमेज आईडी कर दूँ और क्या कर दूँ, यहाँ पे गेट जो हमारा अपडेटेड इंडेक्स है वो सेट कर दूँ, राइट। तो आई थिंक यहाँ पे सही से हमारा क्या हो जाना चाहिए, अपडेट हो जाना चाहिए। एक बार दोबारा से क्या करके देख लेते हैं, इसे रन करवा के देख लेते हैं गाइस। आई थिंक सो यहाँ पे अब कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए हमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब क्या हो रहा है, हमारा यहाँ पे चेंज हो रहा है, राइट। लेकिन इसमें अभी एक प्रॉब्लम अब भी है गाइस, एंड वो प्रॉब्लम क्या है कि अगर देखो मैं इसे क्लिक करता रहा हूँ, राइट, तो यहाँ पे जैसी हमारी इमेज ख़त्म हुई, राइट, तो ये क्या हो गया, हमारा क्लोज हो गया ऐप। यहाँ पे क्या हो गया, अब यहाँ पे हो गई है हमें एक प्रॉब्लम, क्योंकि जैसी ही मेरी लिस्ट ख़त्म होगी, राइट, इसे कोई और इमेज मिली नहीं, और जब इमेज नहीं मिली तो यहाँ पे क्या हो गया, एक क्रैश हो गया, क्योंकि यहाँ पे क्या आया, एक्सेप्शन आया, और एक्सेप्शन को हम यहाँ पे हैंडल नहीं कर पाए। इसको हैंडल करने के लिए अब क्या करना पड़ेगा हमें, क्योंकि मुझे चाहिए है, मुझे अब लॉजिक यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा गाइस, कि जैसे ही मैं क्लिक करूँ, क्लिक करते करते जब हमारा इमेजेस लिस्ट में से ख़त्म हो जाए तो मेरी दोबारा से अभी फ़िलहाल के लिए क्या कर लेते हैं गाइस कि जो लिस्ट है वो दोबारा से स्टार्ट हो जाए, राइट। ये वाला लॉजिक सही रहेगा हमारा। तो इसके लिए अगर मैं यहाँ पे एक इफ़ कंडीशन लगा दूँ, इफ़ एम लिस्ट इंडेक्स क्या रहे, छोटा रहे किससे, जो हमारी इमेज आईडीज़ हैं, राइट, उसके साइज से एक साइज छोटा रहे। अगर यहाँ पे अगर हम सिंपल करते हैं माइनस वन, राइट, यहाँ पे कर दिया हमने माइनस वन एंड यहाँ पे क्या कर दिया हमने इंडेक्स दे दिया। तो अगर ये जो हमारी लिस्ट में है साइज उससे छोटा है तो, तो क्या होता रहे, प्लस प्लस होता रहे यहाँ पे हमारी, जब तक हमारी लिस्ट इंडेक्स जो इमेज आईडी है उससे कम है तो तो होता रहे, और अगर वो नहीं है तो तो यहाँ पे क्या हो जाए, हमारा जो इंडेक्स है, राइट, जो इमेज लिस्ट इंडेक्स है वो क्या हो जाए, यहाँ पे हमारा ज़ीरो हो जाए। अब अगर ये चीज़ हमारी हो जाती है, आई थिंक सो यहाँ पे हमें इसमें चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेट इमेज रिसोर्स एंड इसमें कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, एंड लिस्ट इंडेक्स में हमें कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है आई थिंक। एक बार और लॉजिक यहाँ पे क्या कर लेते हैं, रिव्यू कर लेते हैं। यहाँ पे क्या लॉजिक है गाइस हमारा, यहाँ पे हमने इमेज सेट कर दी, ओके। यहाँ पे जो हमारा लिस्ट इंडेक्स है वो आईडी के साइज से छोटा होना चाहिए, तब तक ये इंक्रीमेंट होता रहे, वरना यहाँ पे क्या हो जाए, सेट हो जाए, रिसेट हो जाए हमारा दोबारा से ज़ीरो पे, और क्या है इमेज शो कर दे। आई थिंक गाइस हमारा लॉजिक यहाँ पे सही है। तो क्या कर लेते हैं, एक बार दोबारा से रन कर लेते हैं अपने ऐप को एंड देख लेते हैं जो हमने यहाँ पे चेंजेस करे हैं वो सही से अब रन हो रहे हैं या नहीं। तो गाइस यहाँ पे जैसे ही मैं आप देखो इमेज करूँगा चेंज और मैं इसके अगर लिस्ट के एंड तक जाऊँगा, राइट, तो अब देखो हमारा ऐप क्रैश नहीं हो रहा है, दोबारा से हमारी लिस्ट क्या हो गई, रिस्टार्ट हो जा रही है, राइट। तो गाइज ये क्या हो गया, हमने यहाँ पे अच्छे से फंक्शनैलिटी क्या कर दिया, इम्प्लीमेंट कर दी है इसमें। एंड ये फंक्शनैलिटी बेसिकली क्या है कि जो बेसिकली हमारा यहाँ पे इंडेक्स था वो अब यहाँ पे ऑन क्लिक पे हम डायनामिकली क्या कर सकते हैं, इमेज चेंज कर सकते हैं विदाउट एनी इशू, राइट। तो ये क्या हो गया, हमने बहुत अच्छा लॉजिक गाइज इंप्लीमेंट करा है एंड होपफुली आप लोगों के यहाँ तक का पार्ट समझ में आ गया हो, इसमें कोई इशू नहीं हुआ होगा आप लोगों को। अब गाइस यहाँ पे एक लेकिन अभी प्रॉब्लम है बहुत मेजर, वो प्रॉब्लम क्या है, अगर आप यहाँ पे ऐप को देखोगे तो यहाँ पे हमारा ऐप अच्छे से वर्क कर रहा है, राइट, सारी चीज़ें इमेज मूव हो रही हैं। मैंने जैसे ये एक हमने यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लिया, राइट, हमने करेक्टर क्रिएट कर दिया, लेकिन अगर मैं इसकी ओरिएंटेशन चेंज करूँ, राइट, तो आप देखोगे क्या सेट हो गया, दोबारा से क्या हो गया, हमारा यहाँ पे जो करेक्टर था वो लूज़ हो गया। और अगर मैं इसकी ओरिएंटेशन दोबारा चेंज करूँ तो दोबारा से क्या हो गई, मेरी स्टेट यहाँ पे क्या हो गई, फेल हो गई। तो ये क्या है, एक हमारी कमी है। ऑलरेडी पुरानी क्लासेस में गाइज ये चीज़ हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे जो हमारी स्टेट होती है वो मुझे क्या करनी होती है, सेव करनी होती है। और जैसे ही हम ओरिएंटेशन चेंजेस, कॉन्फ़िगरेशन, ये किस में आता है, कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस में आता है, राइट, कि जैसे ही मैंने कॉन्फ़िगरेशन चेंज करी उसकी जो सेव स्टेट थी वो क्या हो गई है, हमारी लॉस्ट हो गई है। तो अब क्या करना है गाइस, जो हमारी सेव स्टेट है मुझे क्या करना है, उसका ध्यान रखना है कि वो लूज ना हो। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, ये चीज़ ऑलरेडी गाइस क्या यूज़ कर लेते हैं, बंडल यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि हमारा यहाँ पे डेटा बहुत कम है, कोई मेजर डेटा हमें स्टोर नहीं करवाना, सिंपल ज़ीरो एंड वन जो उसकी इंडेक्स आईडीज़ हैं वो स्टोर करवानी है। तो जब डेटा हमारा बहुत छोटा होता है तो हम क्या यूज़ करते हैं, बंडल यूज़ करते हैं। ये ऑलरेडी पुरानी क्लास में गाइस बहुत डिटेल में समझा चुका हूँ कि कौन सी चीज़ कब यूज़ करनी चाहिए, कौन सी सेव स्टेट कब यूज़ करनी चाहिए, राइट। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं गाइस, एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं जो हमारे बंडल को बेसिकली जो उसकी वैल्यूज़ हैं, राइट, इंडेक्स की और जो हमारे आईडी है इमेज की वो स्टोर करेगा। तो बेसिकली इसको हम कैसे कर लेते हैं, यहाँ पे स्ट्रिंग क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पे क्या आ गया गाइस हमारा, ये क्या स्टोर करेगा हमारी image, image ID list, okay. और इमेज आईडी लिस्ट में हम क्या स्टोर करवा देंगे, जो हमारी इमेज, इमेज क्या होगी, आईडी होंगी हमारी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गई, इमेज आईडीज आ गई हमारी। इसके बाद सेम ही लॉजिक हमारा क्या है, नीचे वाले में आएगा। तो यहाँ पे आ गया हमारा पब्लिक फाइनल स्ट्रिंग, राइट। अब यहाँ पे किसके लिए चाहिए मुझे, इंडेक्स के लिए चाहिए। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरा इंडेक्स आ गया सिंपल, और इंडेक्स में यहाँ पे क्या आ जाएगा, लिस्ट इंडेक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरा लिस्ट इंडेक्स, राइट।